हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ मीठा बूंदी का रेसिपी, एकदम जोशीदार बूंदी रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगा तो please like, comment and subscribe करना ना भूलें। और ये तो होली आ रहा है, होली का स्पेशल मैंने बना रही। हर घर में तो मिठाई बनता है, लेकिन मैंने बस जोशीदार बूंदी रेसिपी लेके आई हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए लेंगे बेसन। देखिए मैंने एक कप में दो कप मैंने बेसन लिया और उसी कप में मैंने पानी लिया एक कप, और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के उसको मिलाते जाइए और बैटर बना के तैयार करेंगे। देखिए मैंने पानी ऐड कर दिया और मिक्स कर दिया अच्छा से, और उसको साइड में रख देंगे इस तरह। देखिए अभी गाढ़ा है लेकिन उसको साइड में रखेंगे। और एक चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया देखिए, और ऑयल ऐड करके हम इसे मिला देंगे। मिला के साइड में रेस्ट होने के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे, ज़्यादा देर नहीं, बस पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। और देखिए पाँच मिनट बाद बस थोड़ा सा पानी बचा था और ये मैंने पानी ऐड कर दिया लास्ट में। और देखिए इस तरह बटर बेटर होना चाहिए देखिए, और ये बस परफेक्ट है। और अभी चेक करेंगे ऑयल गर्म हुआ कि नहीं। देखिए ऑयल भी पूरा परफेक्ट है। और ये निकाल देंगे। अभी बूंदी हम तलेंगे। देखिए इस तरह एक करची लेंगे और करची का ऐसे जालीदार करची में ऐसे बैटर ऐड करेंगे और थोड़ा टैप टैप करेंगे देखिए इस तरह। और देखिए कितना सुंदर पूरा गोल गोल बूंदी बन के तैयार है। ये इस तरह हम जितना भी बैटर है इस तरह ही हम बूंदी तोल के तैयार करेंगे। एक बार इसको मैंने साफ कर दिया। करची को एक बार यूज करके साफ करना चाहिए, नहीं तो गोल गोल बूंदी नहीं बनेगा, इसलिए मैंने एक बार साफ कर दिया। फिर ये टू स्टेप, फिर ये भी देखिए कितना सुंदर ये बूंदी बन के तैयार हो गया। बस ये निकाल देंगे। थोड़ा सा बैटर बचा है, मैंने उसमें थोड़ा फूड कलर मिला दिया और उसको हम फ्राई करेंगे, इस तरह तलेंगे। देखिए मैंने ये कलरफुल बनाने के लिए मैंने कलर डाला और ये देखिए मैंने इस तरह ही बनाया और ये पूरा बन के तैयार हो गया बूंदी। देखिए मिक्स कर देंगे अभी।
मैंने मिक्स कर दिया। देखिए कितना सुंदर बन के तैयार हो गया, पूरा गोल गोल बूंदी तैयार है। और बैटर जब बनाओगे ना पूरा परफेक्ट होना चाहिए मेजरमेंट, नहीं तो बूंदी परफेक्ट नहीं बनेगी। और एकदम मेरा परफेक्ट बन के तैयार हो गया देखिए। और ये पूरा पूरा कुरकुरा भी है, क्रंची है। और अभी हम बनाएंगे चटनी। जितना हम लिया था बेसन उतना ही चीनी डालेंगे। मैं दो कप बेसन लिया था और दो कप मैंने चीनी ऐड किया देखिए। और चीनी के हिसाब से ही हम पानी ऐड करेंगे। दो कप चीनी तो दो कप हम पानी ऐड करेंगे। मैंने दो कप पानी ऐड कर दिया देखिए। और उसको ऐसे चटनी बना के तैयार करेंगे और धीरे धीरे ये मेल्ट हो जाएगा। और मैंने दो इलायची ऐसे छिलका को छील दिया और हल्का कूट के मैंने डाल दिया फ्लेवर के लिए। आप इलायची का पाउडर भी डाल सकते हो। और ये ड्राई फ्रूट मैंने लिया देखिए, काजू और बादाम का मैंने लिया, दरदरा कूट के मैंने ऐड कर दिया ड्राई फ्रूट। आपका पास जो भी ड्राई फ्रूट है और खरबूज का बीज है तो आप ऐड कर सकते। मेरे पास है नहीं इसलिए मैंने बस मेरे पास काजू और ये बादाम था इसलिए मैंने ये ऐड कर दिया ड्राई फ्रूट। और उसको मिलाएंगे। देखिए चटनी भी अभी तैयार है। बस इस तरह चिप चिप जैसे होना चाहिए और तार नहीं बनना चाहिए। तार बनेगा तो पूरा टाइट हो जाएगा चटनी। और इस तरह बस ये हो गया। हाथ में जैसे चिपचिपा महसूस होगा ना, तो ये परफेक्ट है चटनी। और अभी हम ऐड कर देंगे बूंदी। देखिए मैंने बूंदी ऐड कर दिया और उसको हम ऐसे थोड़ा मिला दीजिए और ये तीन से चार घंटा तक ऐसे छोड़ देंगे ढांक के। और बीच बीच में उसको चलाना चाहिए और ऐसे हम हल्का कवर करके छोड़ देंगे। अभी हम प्लेटिंग करेंगे। देखिए मैंने प्लेटिंग कर दिया और ये ना पूरा परफेक्ट है। तीन चार घंटा बाद मैंने ये देखिए बूंदी आपको दिखा रही है निकाल के प्लेट में प्लेटिंग करके। और देखिए इतना जूसीदार है ना, क्या बताऊं, सच में ये बहुत टेस्टी लगता है। बस हल्का फुल्का तो मीठा तो बनता है होली में, इसलिए मैंने होली के लिए स्पेशल मैंने बनाई है। देखिए कितना जूसीदार है। आप लोग भी एक बार ज़रूर बनाइए इस तरह। और ये खाने में तो बहुत टेस्टी है, सबको तो पता है, सबको तो मिठाई पसंद होता है, इसलिए मैंने हल्का फुल्का होली के लिए मैंने ये जूसीदार बूंदी बना के तैयार किया। और मेरा वीडियो को फुल वॉच करिए।